Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में जो आपका CRPF head constable ministerial SI का एग्ज़ाम होने वाला है 22 से 28 फरवरी के बीच में, उन्हीं के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। और मैं आप लोगों को ये 100% गारंटी देता हूँ कि CRPF head constable ministerial SI के एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चन के आंसर देने का। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। तो आज के सेशन में पहला क्वेश्चन, कौन सही सुमेलित है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अनुरिक्ति विरक्ति। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन एक शब्दालंकार नहीं है? अनुप्रास, श्लेष, यमक, उपमा। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपमा जो है ये शब्दालंकार नहीं है। तो शब्दालंकार के बारे में कुछ जान लीजिए जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। शब्दालंकार दो शब्दों से मिलकर बना होता है, शब्द धन अलंकार। शब्द के दो रूप होते हैं, ध्वनि और अर्थ। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में कौन अर्थालंकार नहीं है? उपमा, उत्प्रेक्षा, वक्रोक्ति, रूपक। निम्न में कौन अर्थालंकार नहीं है? सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वक्रोक्ति। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन एक भिन्न है? यमक, श्लेष, वक्रोक्ति, दृष्टांत। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दृष्टांत। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन मात्रिक छंद का उदाहरण है? कवित, बैरवे, सवैया, मालिनी। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बैरवे। महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, दोहा और चौपाई जैसे छंद मात्रिक छंद में गिने जाते हैं। दोहा के प्रथम से तृतीय चरण में तिरानवे मात्राएं और द्वितीय से चतुर्थ में निन्यानवे मात्राएं होती हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में कौन सा वाणिक छंद है? कुंडलियां, उलाला, मंदाक्रांता, गीतिका। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मंदाक्रांता। ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए, वाणिक छंद के बारे में कुछ चीज़ें हैं वो जान लीजिए जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, सवैया जो है एक वाणिक छंद है। ये चार चरणों का संपात वर्ण छंद है और वर्णिक वृत्तों में 22 से 26 अक्षर के चरण वाले जाति छंदों को सामूहिक रूप से हिंदी में सवैया कहने की परंपरा है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शांत रस का स्थायी भाव क्या है? शोक, वत्सलता, निर्वेद या विस्मय। शांत रस का स्थायी भाव होता है निर्वेद। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट जान लीजिए। सभी रसों के स्थायी भाव। श्रृंगार का स्थायी भाव क्या होगा? रति। करुण का स्थायी भाव क्या होता है? शोक। हास्य का स्थायी भाव क्या होता है? हास्य। वीर का स्थायी भाव होता है उत्साह। भयानक का भय। रौद्र का स्थायी भाव होता है क्रोध। और अद्भुत का आश्चर्य, विस्मय। शांत का स्थायी भाव होता है निर्वेद या निवृत्ति। अगला क्वेश्चन देखेगा, अनुराग किस रस का स्थायी भाव है? शांत रस, वात्सल्य रस, वीर रस, रौद्र रस। अनुराग किस रस का स्थायी भाव है? अगर आप लोग ऑप्शन के तौर पे देखेंगे तो ऑप्शन के तौर पे सही हो जाएगा वात्सल्य रस। अगर ऑप्शन में भक्ति रस दिया हो तो भक्ति रस पे भी आप टिक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शंकर का सही संधि विच्छेद क्या होगा? शंकर का संधि विच्छेद क्या होगा? ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, शम धन कर। आप पूछा जाए कि शंकर में कौन सी संधि है तो आपको ध्यान में रखना है कि शंकर में व्यंजन संधि हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, व्यर्थ का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो व्यर्थ का सही संधि विच्छेद हो जाएगा वी धन अर्थ। क्यों होगा, क्या रीजन है? देखिए, जब आप इसे तोड़ेंगे तो आपको ये दिख रहा होगा वी, तो ये छोटी ई की मात्रा, तो इसको मान लिया जाएगा छोटी ई और इसको मान लिया जाएगा छोटा आ, यानी कि ई प्लस छोटा आ बराबर या हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगी यण संधि। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक वाक्य में क्रिया भाषण करने के अर्थ में प्रयुक्त हुई है, यह वाक्य है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वह आम खाता है। सो गाइस, अगला क्वेश्चन है कि तू डाल डाल मैं पात पात का अर्थ क्या होगा? खतरा उठाना, आगे आगे दौड़ना, पेड़ पर चढ़कर खेलना, चालाकी का जवाब चालाकी से देना। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, चालाकी का जवाब चालाकी से देना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अकाल पीड़ित में समास है, कर्मधारय, द्वंद्व, तत्पुरुष, बहुप्रिय। अकाल पीड़ित में समास है, तो देखिए अकाल पीड़ित में समास हो जाएगा ऑप्शन सी तत्पुरुष समास। अकाल से पीड़ित या अकाल का पीड़ित, ये भी बोल सकते हैं आप लोग फिलहाल, लेकिन ये होगा अकाल से पीड़ित, तो यहाँ हो जाएगा तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा? चूज कीजिए आंसर और कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा आप लोग। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अनुधन एषण। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो संधि है आपकी अनुधन एषण, ये क्यों होगी, क्या रीजन? जब आप इसे तोड़ेंगे तो ध्यानपूर्वक देखिएगा, तो आप ये इसको, आपको ये दिख रहा होगा नु, तो इसको मान लिया जाएगा छोटा उ और इसे मान लिया जाएगा ए, इसको मान लिया जाएगा ए, ठीक है। तो छोटा उ प्लस ए बराबर वाह हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगी यण संधि। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित शब्दों में योग ऋण शब्द कौन सा है? चक्रपाणि, पाठशाला, उपचार, अभिव्यक्ति।
ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा चक्रपाणि। अगला क्वेश्चन देखेगा, गोधूम का तद्भव है गेहूं, गोबर, गाय, गोधन। तो गोधूम का तद्भव रूप क्या होगा? गोधूम का तद्भव हो जाएगा गेहूं, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अगला क्वेश्चन है कि तलीन शब्द में सही उपसर्ग का विच्छेद है। तलीन शब्द में सही उपसर्ग का विच्छेद होगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा तत्धन लीन। अब देखिएगा, अगर पूछा जाए कि तलीन में जो आपका उपसर्ग है उसको कैसे पहचाने, कि मैंने आपको पिछली पिछली बार बताया था कि जब आप इसे तोड़ते हैं तो तत् धन लीन, तो तत् तो हो जाएगा आपका उपसर्ग और लीन हो जाएगा आपका प्रत्यय। अगर पूछा जाए कि तत्लीन में प्रयुक्त संधि विच्छेद क्या होगा, तो यहां पर हो जाएगी व्यंजन संधि, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शिव का कौन सा अर्थ नहीं है? महादेव, पशुपति, चक्रपाणि, शंकर। शिव का कौन सा अर्थ नहीं है? चक्रपाणि, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखेगा, अगला क्वेश्चन है, कारक के भेद हैं पांच, छह, सात, आठ। कारक के कितने भेद होते हैं? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, कारक के कुल आठ भेद होते हैं। अब कारक के आठ भेद होते हैं तो आपको पता चल गया कौन कौन से होते हैं, ये भी जान लीजिए। कर्ता कारक, कर्म कारक, कारण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, केशव कहीं ना जाए का कहिए पंक्ति के रचनाकार कौन है? आचार्य केशव राम, सॉरी आचार्य Keshav Das, Surdas, Tulsidas, Rahim. C option correct हो जाएगा, तुलसीदास। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सूरदास प्रेमचंद ने किस उपन्यास का पात्र है? वरदान, प्रतिज्ञा, गोदान, रंगभूमि। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, रंगभूमि। बहत्तर से चौहत्तर क्वेश्चन देखेगा, दिए गए प्रत्येक वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति उसी वाक्य में काले शब्द के उपयुक्त विलोम के द्वारा की जानी है। इसके लिए चार चार विकल्प प्रस्तावित हैं, उचित विकल्प का चयन कीजिएगा। क्वेश्चन क्या है? भारतीय दृष्टि आध्यात्मिक है जबकि पाश्चात्य दृष्टि का आधार है भौतिक, पदार्थवादी, निरीश्वरवादी, विभाजन। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, भौतिकी, सॉरी भौतिक। अगला क्वेश्चन देखेगा, स्वच्छ जल के अभाव में हमें खाली स्थान जल पीकर ही प्यास बुझानी पड़ी। दूषित, तप्त, शीतल, उष्ण। तो स्वच्छ का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? दूषित। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत ने पर स्वतंत्रता की जंजीरें तोड़कर खालिस्तान प्राप्त की। पर परतंत्रता का संधि विच्छेद क्या होगा? इसका संधि विच्छेद हो जाएगा स्वतंत्रता, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, यथार्थ किस समास का उदाहरण है? तत्पुरुष समास, कर्मधारय, अव्ययीभाव, द्विगु। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यथार्थ जो है ये अव्ययीभाव समास का उदाहरण है। यहां पर एक बात आपको ध्यान रखनी है, यथार्थ का समास विग्रह क्या होगा? यथार्थ का समास विग्रह हो जाएगा जैसा वास्तव में अर्थ है। अब आप लोग अव्ययीभाव समास की एक बार परिभाषा देख लीजिए। जिस समास में पहला पद प्रधान हो और समस्त शब्द अव्यय का काम करे, जैसे कि प्रतिदिन, प्रत्येक दिन हो जाएगा, एका एक, एक एक, तो ये समझ लीजिए यहाँ पर अव्ययीभाव समास हो जाएगा। एक तरीका मैं आपको और बता रहा हूँ अव्ययीभाव समास पहचानने का, जहां पर यह शब्द आ जाए यथा, अनु, प्रति, आ, बड़ा आ, भर, उद, हर, ये शब्द आ जाए वहां पर हो जाएगा आपका अव्ययीभाव समास। अगला क्वेश्चन देखेगा, मुंह तोड़ शब्द में कौन सा समास है? मुंह तोड़ शब्द में कौन सा समास होगा? तत्पुरुष, कर्मधारय, अव्ययीभाव, द्वंद्व। ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा तत्पुरुष समास। अब यहां पे क्यों होगा तत्पुरुष समास ये भी जान लीजिए। अगर आप लोग मुंह तोड़ का समास विग्रह करेंगे तो मुंह को तोड़ने वाला यानी कि कर्ता ने कर्म को नियम के अनुसार हो जाएगा तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पाप पुण्य शब्द में कौन सा समास है? तत्पुरुष, कर्मधारय, अव्ययीभाव, द्वंद्व। अब देख सकते हैं कि पाप और पुण्य के बीच में एक योजक चिन्ह लगा है तो यहां पर हो जाएगा द्वंद्व समास, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दिगंबर में कौन सा समास है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तत्पुरुष, बहुप्रिय, अव्ययीभाव, कर्मधारय। तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दिगंबर में हो जाएगा बहुप्रिय समास। जब आप दिगंबर का समास विग्रह करेंगे तो हो जाएगा दिक दिशाएं हैं अंबर वस्त्र जिसका, यानी कि भगवान शिव, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो जिस वाक्य में किसी प्रसिद्ध व्यक्ति या भगवान के नाम आ जाए तो वहां पर हो जाएगा आपका बहुप्रिय समास। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उन्यासी से इक्यासी तक निम्न प्रश्नों में चार शब्दों के समूह दिए गए हैं। प्रत्येक समूह में एक शब्द की वर्तनी ठीक करने को दी गई है। ठीक वर्तनी वाले शब्द का पता लगाइए। तो बताइएगा व्यवहारिक की सही वर्तनी क्या होगी? व्यवहारिक, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, व्यवहारिक। अच्छा ये बताइएगा कि उज्जवल की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? उज्जवल। तो देखिए ऑप्शन के तौर पर अगर आप लोग देखेंगे तो ऑप्शन के तौर पे तो हो जाएगा ये वाला, लेकिन वैसे वैसे ये गलत है, ये नहीं होगा। उज्जवल जो इस प्रकार से लिखा जाएगा। देखिए बुक में जो कुछ क्वेश्चन जो होते हैं वो कुछ गलत होते हैं, तो मैंने सभी क्वेश्चन के मैं पहले आंसर छाटता हूँ, उसके बाद ही मैं आप लोगों को समझाता हूँ। तो देखिए इसमें आप देखेंगे बुक के हिसाब से, तो बुक के हिसाब से तो ये तो गलत है ना, डी ऑप्शन बता रहा है, वैसे ये गलत है फिलहाल। तो उज्जवल ऐसे लिखा जाएगा ना। अच्छा इक्यासीवीं क्वेश्चन की वर्तनी कौन सी शुद्ध होगी ये बताइएगा। इक्यासी क्वेश्चन की वर्तनी हो जाएगी ऑप्शन बी उपरोक्त।
बयासी से चौरासी क्वेश्चन देखेगा, निम्न प्रश्नों में दिए गए मुहावरों और लोककृतियों के अर्थ बताने के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं। प्रत्येक प्रत्येक के लिए उपयुक्त अर्थ वाला विकल्प चुनिए। जैसे कि मान लीजिए मुहावरा है घी के दिए जलाना, इसका मुहावरा क्या होगा? रोशी, रोशनी करना, पूजा करना, खुशी मनाना, धनवान होना। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, घी के दिए जलाना यानी कि खुशी मनाना। सिर चढ़ाना का मुहावरा क्या होगा? बहुत आदर करना, बहुत आज़ादी देना, पुष्प चढ़ाना, चिंता करना। बहुत आज़ादी देना, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान में रखनी है, अगर ऑप्शन में आए अनुपयुक्त व्यक्ति को अत्यधिक महत्व देकर अपने ऊपर मुसीबत मोल लेना, तो इस पर भी आप टिक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आम के आम गुठलियों के दाम का मुहावरा भाई क्या होगा? आम के आम गुठलियों के दाम, तो आम के आम गुठलियों के दाम जिसमें सब लाभ ही लाभ हो, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर ऑप्शन में दिया हो दोहरा लाभ प्राप्त होना, इस पर भी आप टिक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखेगा, हाँ अगला क्वेश्चन है पचासी। क्वेश्चन है कि हरि गीतिका छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस। तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हरिगीतिका छंद के प्रत्येक चरण में कुल अट्ठाईस मात्राएं होती हैं। ये तो आपको पता हो गया कि हरिगीतिका छंद के प्रत्येक चरण में अट्ठाईस मात्राएं होती हैं। कुछ चीज़ें उन्हें भी जान लीजिए। हरिगीतिका चार चरणों वाला एक सममात्रिक छंद है। इसके प्रत्येक चरण में सोलह व बारह के विराम से अट्ठाईस मात्राएं होती हैं तथा अंत में लघु गुरु आना अनिवार्य है। हरिगीतिका में सोलह और बारह मात्राओं पर यति होती है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कलम का सिपाही किसे कहा गया है? प्रेमचंद, निराला, प्रसाद, दिनकर। कलम का सिपाही किसे कहा गया है? तो कलम का सिपाही कहा गया है मुंशी प्रेमचंद, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निष्फल किस प्रकार की संधि है? स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, गुण स्वर संधि। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निष्फल जो है ये विसर्ग संधि हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? जब आप इसे तोड़ेंगे तो ऐसे होगा ना, तो पहचानने का तरीका तो यही होगा ना कि यहाँ पे हो जाएगी विसर्ग संधि। देखिए अगर आप किसी क्वेश्चन को पढ़ते हैं, पढ़ने के बाद जब आप उसका आंसर चूज करते हैं तो मान लीजिए क्वेश्चन में संधि है, तो संधि को तोड़ने के बाद ही आपको पता चल पाएगा कि यहाँ पर कौन सी संधि होगी। और कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जिनको देखकर आपको पता चल जाता है कि इसमें कौन सी संधि होगी। जैसे कि मान लीजिए नीलकंठ, आपको पता है कि जिस वाक्य में किसी प्रसिद्ध व्यक्ति या भगवान के नाम आ जाए वहां पर आपका बहुव्रीहि समास होता है। ठीक है, इस प्रकार से पहचानने का तरीका मैं आपको बता रहा हूं। छोटा उ ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या होगा? कंठ, मूर्धा, तालु, दंतोष्ठ।
छोटा ऊ ध्वनि का उच्चारण स्थान। अब देखिए यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान में रखनी है, अगर आप ऑप्शन के तौर पे देखेंगे तो ऑप्शन में तो सारे ऑप्शन ही गलत हैं। खैर देखिए छोटा जो ऊ है ये ना तो कंठ से बोला जाएगा, ना मूर्धा से बोला जाएगा, ना तालु से, ना दंतोष्ठ से। तो छोटा ऊ जो है ये बोला जाता है होंठों से, तो आंसर तो आपका होंठ हो जाएगा, लेकिन ऑप्शन में होंठ दिया नहीं है, इसलिए क्वेश्चन जो है आपका गलत है। अगला क्वेश्चन देखेगा, आकाशदीप किसकी रचना है? Premchand, Jaishankar Prasad, Nirala, Yashpal. B option correct हो जाएगा, आकाशदीप जो है ये जयशंकर प्रसाद की रचना है। अगला क्वेश्चन, अंधा युग किस प्रकार की रचना है? उपन्यास, काव्य, काव्य नाटक, नाटक। अंधा युग जो है ये काव्य नाटक की रचना, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन, कोणार्क नाटक के लेखक हैं Jaishankar Prasad, Jagdish Chandra Mathur, Lakshmi Narayan Mishra, Mohan Rakesh. We option correct हो जाएगा, जगदीश चंद्र माथुर। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है। अगला क्वेश्चन है कि अनामिका किसका काव्य संग्रह है? Nirala, Pant, Mahadevi Verma, Prasad. A option correct हो जाएगा, निराला की। अगला क्वेश्चन, अगला है क्वेश्चन कि यदि ए ओ ए औ के आगे कोई स्वर हो तो इनके स्थान में क्रमशः अय, अब, आय, आओ हो जाता है, तो यह कौन सी स्वर संधि कहलाती है? वृद्धि स्वर संधि, यण स्वर संधि, अयादि स्वर संधि, दीर्घ स्वर संधि। तो यह कहलाती है सी ऑप्शन, अयादि स्वर संधि। अगला क्वेश्चन देखेगा चौरानवे से छियानवे। दिए गए वाक्यों में काले शब्दों के पर्याप्त समानार्थक शब्द के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं, उचित विकल्प का चयन कीजिए। तो क्वेश्चन है कि धरती का किसान धरती का मातृत्व सम्मान करता है, तरणी, भार्या, रजनी, वसुधा। तो धरती का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, धरती का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा वसुधा। अब आप लोग ये जान लीजिए कि धरती के पर्यायवाची शब्द कौन कौन से होते हैं। देखिए धरती के पर्यायवाची शब्द होते हैं भूमि, भू, मही, मही, मेदिनी, विकेशी, वसुधा, वसुंधरा, धरित्री, धरणी, धरा, पृथ्वी, प्रदेश, अवनी, अचला, उर्वी, रत्नगर्भा, रसा, क्षिति, धरा, जमीन, स्थल। ये हो गए आपकी धरती के पर्यायवाची शब्द। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नदी जीवन भी देती है और विनाश भी कर सकती है। तो नदी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? सुरसुरी, सरिता, देवनदी, सुरभि। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, नदी का हो जाएगा पर्यायवाची शब्द सुरसुरी। अब आप लोग नदी के पर्यायवाची शब्द जान लीजिए, नदी के पर्यायवाची शब्द क्या क्या होते हैं। पैशुनी, तरनी, स्त्रोतिवनी, सरिता, तटनी, लहरी, सरी, तरणी, तरंगवती, अपगा, तरंगिनी, प्रवाहिनी, द्वीपवती, लरमाला, नदियाँ, निझरणी, जलमाला, शैवालिनी, कुलकंशा, नद, सरिता, तटिया और रिवर। ये हो गए आपके नदी के पर्यायवाची शब्द।
अगला क्वेश्चन देखेगा, गर्मी में वायु तेज गति से चलती है, तो वायु का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? अनिल, झंझावत, आंधी, चक्रवात। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वायु का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा अनिल। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, आंसर हो जाएगा स्वर्ण, सोना, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अदृश्य शत्रु अर्थ के अनुरूप उपयुक्त मुहावरा है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, आस्तीन का सांप। अगला क्वेश्चन देखेगा, गिराना किस प्रकार की क्रिया है? यौगिक क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणात्मक क्रिया, संयुक्त क्रिया। गिराना किस प्रकार की क्रिया है? सी ऑप्शन करेक्ट हो जाए, गिराना जो है ये प्राणात्मक क्रिया है। आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? सुबह, दोपहर, सांझ, दिन। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दिन जो है आपका ये स्त्रीलिंग नहीं है। तो आपको हमारा प्रयास कैसा लगा और आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जो भी नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।